नमस्कार साथियों, आजकल आप लोग देख रहे होंगे places of worship act 1991, जिसे आप लोग उपासना स्थल विशेष उपबंध अधिनियम 1991 के नाम से जानते हैं। ये काफ़ी चर्चा में बना हुआ है। और आप देखिए कि आज़ादी के बाद हमारे देश में हिंदू मुस्लिम मंदिर मस्जिद काफ़ी उफार पर था। और आप देखेंगे उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे तक आप लोग आएंगे तो भारतीय जनता पार्टी आ चुकी थी। और 1980 में आप सभी को मालूम होगा कि भारतीय जनता पार्टी की स्थापना हो चुकी थी और उसने राम मंदिर जो अयोध्या का मामला था उसे अपने मैनिफेस्टो में शामिल कर लिया था, यानी कि उसने अपना चुनावी मुद्दा बना लिया था। और उसके बाद आप देखेंगे कि उसे उस मुद्दे का फायदा भी मिला, क्योंकि उन्नीस सौ चौरासी में जब चुनाव हुए थे तो भाजपा को यानी कि बीजेपी को मात्र दो सीटें मिली थी। उसके बाद उन्नीस सौ नवासी में आप देखेंगे चुनाव होता है तो भारतीय जनता पार्टी को कितनी सीटें मिलती हैं? पचासी सीटें मिलती हैं। और आज देखिए आप लोग कि उसी का फायदा होते हुए 2019 के जो लोकसभा चुनाव हुए थे उसमें 303 सीटों पर पहुंच गई है। तो क्या हुआ कि उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे के आसपास आपने देखा है अयोध्या जो मामला था राम मंदिर और बाबरी मस्जिद को लेकर, ये विवाद उफान पर था। क्या था? उफान पर था, यानी कि आप कह सकते हैं कि चरम पर था। और बीजेपी इसको लेकर आंदोलन चला रही थी। लाल कृष्ण आडवाणी साहब का आप लोगों ने नाम सुना होगा, वो रथ यात्रा शुरू की थी उन्होंने 1990 में। और ऐसा माना जाता है कि जहां से रथ यात्रा जा रही थी वहां आप देखिए कि भारी संख्या में लोग पीछे एक तरह से उनसे जुड़ भी रहे थे और हिंदू मुस्लिमों के बीच खाई बढ़ती जा रही थी। और आप देखिए कि वहां से जहां से भी ये गुजरता था रथ, वहां दंगे भी हो रहे थे, लोग मारे भी जा रहे थे। और आप देखेंगे कि उसके बाद जब बाबरी मस्जिद ढाई गई उसके बाद भी हमारे देश में दंगे हुए, कई आतंकी हमले भी हुए उसी को लेकर। तो उन्नीस सौ इक्यानवे के आसपास आप देखिए कि लोगों के जो भी उस समय के हमारे नेतागण रहे होंगे, जो भी रहे होंगे, उनके दिमाग में एक चिंता ये आई कि चलिए अभी तो कम से कम एक अयोध्या का मामला है, अगर इस तरह का आप देखिए कि और भी मुद्दे उठे हिंदू मुस्लिम मंदिर मस्जिद के, तो देश में हमेशा अशांति बनी रहेगी। कई लोग ऐसा मानते हैं कि तीन हजार से ज़्यादा मंदिरों को तोड़कर मस्जिदें बनाई गई हैं। और ये आप देखिए कि औरंगजेब के समय की बात होती है, बाबर के समय की बात होती है, और आज उसका प्रभाव आज देखने को मिल रहा है। तो उसी समय उन्नीस सौ इक्यानवे में एक आपका अधिनियम बनाया गया था। ये अधिनियम कहता क्या है और ये चर्चा क्यों हो रही है इसकी और किन परिस्थितियों में ये कानून बनाया गया था उस पर भी बात करेंगे, और इसका विरोध क्यों हो रहा है, क्या हो रहा है, विरोध क्यों हो रहा है। सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी जा चुकी है।
और जो याचिका करता है उसने कहा है कि ये मौलिक अधिकारों का उल्लंघन करता है ये कानून, जो आपको धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है ना, उसकी बात करता है, और ये कानून भेदभावपूर्ण है। लेकिन एक बात और याद रखिए, अयोध्या का मामला इससे बाहर था, इसीलिए आप देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट में उस पर चर्चा हुई, सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया, वहां राम मंदिर बन रहा है। बाकी सभी मुद्दे आप देखिए इसके अंडर में आते हैं। क्या आते हैं? अंडर में आते हैं। और 1991 का अधिनियम संख्यांक 42, और आप देखेंगे किसी उपासना स्थल का संपरिवर्तन पिति सिद्ध करने के लिए 15 अगस्त 1947 को यथा यथा विद्यमान किसी उपासना किसी उपासना स्थल के धार्मिक स्वरूप को बनाए रखने, उसमें सशक्त या उसके अनुषांगिक विषयों का उपबंध करने के लिए अधिनियम आया था। ये क्या आया था? ये एक्ट आया था। ये भारत गणराज्य में बयालीसवें वर्ष में संसद द्वारा निम्नलिखित रूप से यह अधिनियम प्रस्तुत किया गया था। और आप देखिए पीवी नरसिम्हा राव की सरकार थी, उन्हीं के समय ये कानून आया था। एक कानून की पहली धारा क्या कहती है? संक्षिप्त नाम बताती है कि इस अधिनियम का नाम क्या है, उपासना स्थल विशेष उपबंध अधिनियम 1991। इसका विस्तार अगर आप देखें तो पहले इसका विस्तार जम्मू कश्मीर को छोड़कर पूरे भारत में था, लेकिन आप सभी को मालूम है कि 370 हट चुका है जम्मू कश्मीर से, जो विशेष राज्य का दर्जा मिला हुआ था ये भी खत्म कर दिया गया। और अब आप देखिए कि जम्मू कश्मीर को दो भागों में बांट दिया गया, लद्दाख और जम्मू कश्मीर। तो अब ऐसा माना जाता है कि वो सभी कानून यहाँ भी लागू होंगे जो आपके भारत के अन्य राज्यों में लागू होते थे। कई कई एक्ट को आप लोग पढ़ते होंगे तो उसमें लिखा रहता था कि इसका विस्तार जम्मू कश्मीर राज्य के को छोड़कर पूरे भारत में लागू होगा, लेकिन अब जम्मू कश्मीर में भी लागू होगा। इस अधिनियम की धारा तीन, छह और आठ के उपबंध तुरंत प्रवृत्त हो गए होंगे और इसका शेष उपबंध 11 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे को लागू समझा जाएगा। इस अधिनियम की धारा दो क्या कहती है? इस अधिनियम में जब तक कि संदर्भ से अन्यथा अपेक्षित न हो, इस अधिनियम का प्रारंभ से 11 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे को इस अधिनियम का प्रारंभ माना गया है और संपरिवर्तन के अंतर्गत उसके व्या, व्या, व्याकरणिक रूप भेदों सहित किसी भी प्रकार का परिवर्तन या तब्दीली की बात करता है। उपासना स्थल से कोई मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा, गिरजाघर, मठ या किसी धार्मिक संप्रदाय या उसके अनुभाग, चाहे वह किसी भी नाम से ज्ञात हो, लोक धार्मिक उपासना का कोई अन्य स्थल अभिपेट है। यानी कि कहने का मतलब है कि इसमें सभी धर्म आते हैं, चाहे वो बुद्ध धर्म के जो भी इस तरह के स्थल हों, या आप देखिए जैन धर्म के हों, या आप देखिए सिख धर्म के हो, हिंदू मुस्लिम किसी भी धर्म के हों। और एक बात और याद रखिएगा, इन्हीं के एक तरह से सुरक्षा बरतने के लिए इस कानून को लाया गया था कि आगे हमारे देश में शांति बनी रहे। और जो उन्नीस सौ सैंतालीस के पहले हुआ वो आप देखिए कि हमारी उस पर एक तरह से कंट्रोल नहीं था, क्योंकि हम लोग गुलाम थे किसी के। अब तो हम लोग आज़ाद हैं ना।
और उपासना स्थल के संपरिवर्तन का वर्जन, ये आप देखिए धारा तीन इसकी क्या करती है कि जो उपासना स्थल है, जो इस तरह के स्थल हैं, धार्मिक स्थल हैं, उनके परिवर्तन को रोकती है कि एक तरह से कोई भी व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति किसी धार्मिक संप्रदाय या उसके किसी अनुभाग के किसी उपासना या स्थल का उसी धार्मिक संप्रदाय के विभिन्न अनुभाग या किसी भिन्न धार्मिक संप्रदाय या उसके किसी अनुभाग की उपासना स्थल में संपरिवर्तन नहीं करेगा। कहने का मतलब सीधा सा ये है कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस एक डेट रखी गई और कहा गया कि इस तारीख तक जो भी स्थल जिस रूप में था, जहां मंदिर था वो मंदिर हमेशा रहेगा, जहां मस्जिद थी वहां वो मस्जिद भी हमेशा वैसी रहेगी, और भी धर्म का कोई अगर स्थान है धार्मिक स्थल तो वो भी वैसा ही रहेगा, इसमें कोई परिवर्तन नहीं किया जाएगा। और इसमें ये और बात कही गई कि मान लीजिए देखिए आप लोग हिंदू धर्म में भी कभी कई संप्रदाय जातियों में बटे हुए हैं, मुस्लिमों में भी आप देखते हैं शिया सुन्नी के बारे में आप लोग सुनते हैं, उनमें आपस में विवाद चलता रहता है। तो ऐसा नहीं कि सुन्नी वाले किसी शिया की मस्जिद को बदलकर अपनी मस्जिद बना लें या उसे तोड़कर आप देखिए कि उसमें परिवर्तन कर दें, ऐसा भी नहीं होगा। समझ रहे हैं आप लोग? तो बिल्कुल एक तरह से आप कहिए कि जहां मंदिर है, जहां जिस रूप में मस्जिद है उसी रूप में अब रहेगी। बस उन्नीस सौ सैंतालीस के को डेट रखा गया है आज़ादी को, ठीक है। और इसमें आर्टिकल यानी कि आपकी धारा चार क्या कहती है, कतिपय उपासना स्थलों के धार्मिक स्थल के बारे में घोषणा और न्यायालयों आदि की अधिकारिता का वर्जन। यह घोषित किया जाता है कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को विद्यमान उपासना स्थल का धार्मिक स्वरूप वैसा ही बना रहेगा जैसा वह उस दिन विद्यमान था, यानी कि आज़ादी के दिन जिस रूप में था वो उसी रूप में हमेशा बने रहेगा। और अगर उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद अगर कोई मंदिर बनता है उसे तोड़कर मस्जिद बनाई बना दी जाती है, ये तो आप देखिए क्या रहेगा, ये तो न्यायालय आपका फैसला करेगा, जो भी न्यायिक प्रक्रिया होगी। लेकिन उन्नीस सौ सैंतालीस में जो जिस रूप में था वो हमेशा वैसा ही रहेगा। ना तो आप मस्जिद को तोड़कर मंदिर बना सकते हैं, ना मंदिर को तोड़कर मस्जिद बनाई जा सकती है। यदि इस अधिनियम के प्रारंभ पर 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को विद्यमान किसी उपासना स्थल के धार्मिक स्वरूप में संपरिवर्तन के बारे में कोई वाद, अपील या अन्य कार्रवाई किसी न्यायालय या अधिकरण या अन्य प्राधिकारी के समक्ष लंबित है तो वह उपशमित हो जाएगी और ऐसे किसी मामले की बाबत कोई वाद, अपील या अन्य कार्रवाई ऐसे प्रारंभ पर या उसके पश्चात किसी न्यायालय, अधिकरण या अन्य प्राधिकरण के समक्ष नहीं होगी। अयोध्या को केवल छोड़ दीजिए और बाकी अगर कहीं मामले कोई कोर्ट में है तो उसे निरस्त कर दिया जाएगा और कोई इस मामले को लेकर आप देखिए सुप्रीम कोर्ट या किसी न्यायालय नहीं जा सकता है। और इसीलिए आप देखिए कि लोग क्या कर रहे हैं कि इस कानून को ही चुनौती दे रहे हैं। क्या कर रहे हैं, जो भी याचिका करता है वो इस कानून को ही चुनौती देने लगे हैं।
और इस कानून पर ही प्रश्न चिन्ह खड़ा करने लगे हैं। फिर आप देखेंगे, परंतु यदि इस आधार पर किसी ऐसे स्थल के धार्मिक स्वरूप में 15 अगस्त 1947 के पश्चात परिवर्तन हुआ है, संस्थगित या फिर फाइल किया गया है कोई वाद, अपील या अन्य कार्रवाई इस अधिनियम के प्रारंभ पर लंबित है, तो ऐसा वाद अपील अन्य कार्रवाई इस प्रकार की उपशमित नहीं होगी और ऐसे प्रत्येक वाद अपील या अन्य कार्रवाई का निपटारा उपधारा एक के उपखंड के अनुसार किया जाएगा। उपधारा एक और उपधारा दो की कोई बात निम्नलिखित को लागू नहीं होगी। किन पर लागू नहीं होगी? उक्त उपधाराओं में निर्दिष्ट कोई उपासना स्थल जो प्राचीन संस्मारक तथा पुरातात्विक स्थल और अवशेष अधिनियम उन्नीस सौ अंठावन, उन्नीस सौ अंठावन का चौबीस, चौबीस या तत्समय प्रवृत्त किसी अन्य विधि के अंतर्गत आने वाली कोई प्राचीन और ऐतिहासिक संस-, संस्मारक या कोई पुरातात्विक स्थल या अवशेष, अवशेष इसके अंडर में नहीं आएंगे। यानी कि कहने का मतलब है कि अगर इस तरह का कोई स्थल है तो उस पर आप देखिए कि उस पर क्या कर सकता है, जो आपका प्राचीन संस्मारक और पुरातत्व स्थल है, जो आप देखिए विभाग है, ये अपने अंडर में ले सकता है। उपधारा दो में क्या कहती है कि निर्दिष्ट किसी मामले की बाबत कोई वाद, अपील या अन्य कार्रवाई जिसका इस अधिनियम के प्रारंभ के पूर्व किसी न्यायालय या अधिकरण या अन्य प्राधिकरण द्वारा अंतिम रूप से विनिश्चित परिनिर्धारण या निपटारा कर दिया गया है, ऐसे किसी मामले के बारे में कोई विवाद जो ऐसे प्रारंभ के पूर्व पक्षकारों द्वारा आपस में समझौता कर लिया गया है, तय कर लिया गया है, तो उस पर भी ये लागू नहीं होगा। ऐसे किसी स्थल पर कोई संपरिवर्तन जो ऐसे प्रारंभ के पूर्व उपमति द्वारा किया गया है, ऐसे प्रारंभ के पूर्व ऐसे किसी स्थल या किया स्थल का किया गया कोई संपरिवर्तन जो तत्समय प्रवृत्त किसी विधि के अधीन परिसीमा द्वारा वर्जित होने के कारण किसी न्यायालय, अधिकरण या अन्य प्राधिकारी के समक्ष अपेक्षणीय नहीं है। इसका धारा पांच क्या कहता है? अधिनियम का धारा पांच कहता है कि राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद को लागू ना होना। यानी कि कहने का मतलब है कि इस कानून आपका जो अयोध्या का मामला था, राम जन्मभूमि और बाबरी मस्जिद को लेकर, इस पर यह कानून लागू नहीं होगा। इस अधिनियम की कोई बात उत्तर प्रदेश राज्य के अयोध्या में स्थित राम जन्मभूमि और बाबरी मस्जिद के रूप में सामान्यतः ज्ञात स्थान या उपासना स्थल को और उक्त स्थान या उपासना स्थल से संबंधित किसी वाद, अपील या अन्य कार्रवाई को लागू नहीं होगी, क्योंकि आप देखिए कि आज़ादी के पहले से ही कोर्ट में वो मामला चल रहा था। धारा तीन के उल्लंघन के लिए दंड क्या रखा गया है कि मान लीजिए कि इनका इस कानून का एक तरह से आप देखिए कोई उल्लंघन करता है तो धारा क्या लगेगी, क्या होगा उसका दंड। जो कोई धारा तीन के उपबंधों का उल्लंघन करेगा वह कारावास से किसी अवधि तीन वर्ष तक की हो सकेगी, दंडनीय होगा और आप देखिए जुर्माने से भी जुर्माने से भी दंडनीय होगा। कहने का मतलब है कि अगर फिर भी अगर आप देखिए इस कानून की अनदेखी करता है कोई, आप देखिए कि मस्जिद को तोड़ता है, मंदिर को तोड़ता है और किसी और धर्म का कोई मंदिर मस्जिद बनाता है किसी स्थान पर, तो आप देखिए कि इन्हीं जो उन्नीस सौ सैंतालीस जिस रूप में था, मान लीजिए कि उन्नीस सौ सैंतालीस में कोई मंदिर था या मस्जिद थी, उसे तोड़कर आप देखिए कि मस्जिद की जगह मंदिर बनाया गया या मंदिर की जगह मस्जिद बनाई जाती है, तो आप देखिए कि यानी कि इस कानून का उल्लंघन होगा। इस कानून का उल्लंघन अगर जो भी व्यक्ति करता है, जो भी करता है, तो उसे कारावास की सजा हो सकती है। कम से कम आप देखिए तीन साल की सजा और अधिक से अधिक कारावास हो सकता है, और साथ ही उसे आर्थिक जुर्माना भी देना होगा। और जो कोई उपधारा एक के अधीन दंडनीय कोई अपराध करने का प्रयत्न करेगा या ऐसा अपराध करे, कराएगा, ऐसे प्रयत्न में अपराध करने की दिशा में कोई कार्य करेगा, वह इस उस अपराध के लिए उपबंधित दंड से दंडनीय होगा। जो कोई उपधारा एक के अधीन दंडनीय किसी अपराध का दुष्प्रेरण करेगा या उसे करने में आपराधिक षड्यंत्र का पक्षकार होगा, चाहे ऐसा अपराध ऐसी ऐसी दुष्प्रेरणा के परिणाम स्वरूप या ऐसे आपराधिक षड्यंत्र के अनुसरण में किया गया हो या न किया गया हो, वह भारतीय दंड संहिता की 1860 का 45 की धारा 116 में किसी बात के होते हुए भी उस अपराध के लिए उपबंधित दंड से दंडनीय होगा। और सात धारा क्या कहती है इसकी? ये सात कहती है कि अधिनियम का अन्य अधिनियमों अधिनियमितियों पर अध्यारोही, इस अधिनियम के उपबंध तत्समय प्रवृत्त किसी अन्य विधि या इस अधिनियम से भिन्न किसी विधि के आधार पर प्रभावी किसी लिखित में उसके असंगत किसी बात के होते हुए भी प्रभावी होंगे। यानी कि सीधा सा कहने का मतलब आप लोग समझिए, आप लोगों को दुनिया भर की बातें याद नहीं रखनी। अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो अब आप लोग इस एक्ट को याद रख सकते हैं, इसकी एक एक धारा को याद रख सकते हैं। और एक आप लोग सामान्य जानकारी के लिए अगर इसके देख रहे हैं तो मुझे लगता है कि आप लोग सीधी एक बात याद रखिएगा कि इसमें यह कहा गया है कि हमारे देश में शांति बने रखे। और हमारे देश में आप देखिए इस तरह के जिस तरह के दंगे 1990 में जो अयोध्या को लेकर राम जन्मभूमि और बाबरी मस्जिद को लेकर आप देखिए कि अभी तक अशांत बना रहा, हिंदू मुस्लिमों को भी जो खाई पटी उस तरह की खाई दोबारा ना आए, उस तरह के दंगे या आप देखें आतंकी हमले या आप देखिए कि मारकाट ना हो, इसके लिए इस कानून को लाया गया था। और इस कानून में साफ कहा गया कि 15 अगस्त 1947 को जो धर्मस्थल जिस रूप में है वो हमेशा वैसा ही रहेगा, उसमें कोई परिवर्तन नहीं किया जाएगा। जहां मंदिर है वो हमेशा मंदिर रहेगा, जहां मस्जिद है वो हमेशा मंदिर रहेगा। इन्हें की इन्हें बदलने की अगर कोई कोशिश करता है तो उसे उम्र कैद की सज़ा हो सकती है और कम से कम तीन साल की सज़ा हो सकती है और साथ में आर्थिक दंड भी उसे देना होगा। और इसीलिए आप देख रहे हैं कि कोई इस कानून का उल्लंघन नहीं कर रहा है, मंदिर मस्जिद को तोड़कर कोई मंदिर नहीं बना रहा है, वो इस कानून को ही चुनौती दे रहा है। याचिकाकर्ता क्या कर रहे हैं, कोर्ट जा रहे हैं और इस कानून को ही चुनौती दे रहे हैं।
तो इस कानून के बारे में एक सामान्य जानकारी मुझे लगता है कि आप लोगों के पास होनी चाहिए, और इस कानून का नाम क्या है उसे भी याद रखिएगा। और इस कानून की अभी आप देख रहे हैं ज्ञानवापी मस्जिद विवाद, काशी बनारस की बात हो रही है, और आप देखिए मथुरा में किसने जन्मभूमि को लेकर विवाद चल रहा है, उसमें आप देखिए कि वो इसके अंडर में आते हैं, इस एक्ट के अंडर में आते हैं, और इसीलिए आप देख रहे हैं कि इस एक्ट को ही उसके सामने एक तरह से अड़चन माना जा रहा है। तो चल रहा है मामला, क्या होता है क्या नहीं होता है, सरकार क्या करती है, सुप्रीम कोर्ट क्या करता है, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। तो हम लोग उस समय देखते रहेंगे। आप लोग इस कानून के बारे में अभी तक एक समझ अपने पास रखिएगा, ठीक है।